Class fifth, good morning. आज हम करेंगे चैप्टर ट्वेंटी। चैप्टर ट्वेंटी जो है वो है हमारा प्रॉस्पेरिटी फ्रॉम एग्रीकल्चर। ठीक है, इसका मतलब खेती से खुशहाली। तो खेती से क्या आती है? खुशहाली आती है। ठीक है, अब देखो यहाँ पर रिस्पेक्टेड अंकल, तो इसमें ये एक लेटर लिखा है और एक लड़के ने अपने अंकल को, ठीक है, लेटर लिखा है। अब उसने लेटर में क्या लिखा है चिट्ठी में? Respected uncle, all is well at this end. ठीक है, यहाँ पर सब कुशल है। I hope that all is hale and hearty at your end. इसका मतलब कि आप लोग भी कुशल मंगल होंगे, आप लोग भी कुशल मंगल होंगे। It has rained hard in our area. इसका मतलब कि इस बार हमारे यहाँ पर अच्छी वर्षा हुई। In the peepal field we have sowed moth and moong with the help of tractor. इस बार पीपल के खेत में हम लोगों ने ट्रैक्टर की सहायता से मूंग और मोठ की बुआई की है। ठीक है, मूंग और मोठ बोई है। We had saved the seeds of this pulses last year. तो पिछले साल के जो मूंग और मूठ के जो बीज थे उसे हम लोगों ने बचाकर रखे थे। It took us five hours in sowing in the Sawania field. ठीक है, कि जो सवानिया जो फील्ड है वहाँ पर हम लोगों ने इसे बोने में पाँच घंटे लगे। तो मूंग और मोठ को हम लोगों ने कहाँ बोया? सवानिया जो खेत है उसमें बोया है और इसे बोने में हमें पाँच घंटे का समय लगा। We sowed bajra, til and jowar in this field. और इस खेत में हम लोगों ने बाजरा, तिल, ज्वार आदि फसल बोई है। We have bought til seeds from the cooperative samiti. तो जो कोऑपरेटिव है वहाँ से हम लोग तिल के बीज लाए।
और बाजरा और ज्वार, इसके जो बीज है वो हम कहाँ से लेकर आए? बाजार से। तो तिल के सीड कहाँ से लाए? कोऑपरेटिव से। और मार्केट से बाजरा और ज्वार के बीज लेकर आए। At present the crop seems good, और इस समय फसल अच्छी दिखाई दे रही है। We have done weeding, weeding and digging very well, और हमने इसकी निराई और गुड़ाई भी कर ली है। These days we are living in a temporary shelter in the fields, और खेत में ही हम लोगों ने ढाणी, जिसे बोलते हैं ना, छोटा सा घर बनाकर रहते हैं, तो वहीं बनाकर रह रहे हैं। We have placed a scarecrow also in the field. देखो स्केयरक्रो क्या होता है? एक प्रकार का आदमी का पुतला होता है जिसे हम खेत में बनाते हैं, ठीक है, जिसे बिजुका भी कहते हैं। क्या कहते हैं? बिजुका। तो वो क्या लगता है? दूर से आदमी जैसा दिखाई देता है, ठीक है। ये इसलिए लगाया जाता है ताकि जो बर्ड्स हैं, जो एनिमल्स हैं, वो समझे कि खेत में कोई आदमी है, और खेत में यदि उन्हें ऐसा लगेगा कि कोई आदमी है तो वो खेत में लगी जो फसल है उसको नुकसान नहीं पहुंचाएँगे, ठीक है। उसे देखकर वो क्या करते हैं, कर, डर जाते हैं। तो उसे हम क्या बोलते हैं? स्केयर क्रो। तो जानवरों को भगाने के लिए उस पुतले को खेत में लगा दिया जाता है, जिसे कई स्थान पे बिजुका भी कहा जाता है। It touch the feet, sorry, it appears as a man from distance, और दूर से वो आदमी जैसा दिखाई देता है। Seeing this the birds and animals run away, और इस पुतले को देखकर, जो बिजुका है उसको देखकर लोग, जो बर्ड्स और एनिमल्स है वो क्या करते हैं? भाग जाते हैं। I touch the feet of respected Nana ji और नानी जी, ठीक है, और नाना और नानी जी को मेरा चरण स्पर्श। Mother wishes you all to be present here at the time of harvesting. मेरी माँ ने कहा है कि आप सभी लोग फसल की कटाई के समय यहाँ पर पहुँचे, ठीक है, अर्थात यहाँ पर आप लोगों को आना है फसल की कटाई के समय। Your affectionately Malku, आपका मलकू, ठीक है।
अब इसके बाद में नेक्स्ट पेज, एग्रीकल्चरल इम्प्लीमेंट्स, अर्थात कि जो हम खेती करते हैं, फसल बोते हैं, फसल की कटाई करते हैं आदि के लिए हम कौन-कौन से औजारों का उपयोग करते हैं। इक्विपमेंट्स मतलब औजार। The farmers use different kinds of implement in sowing and harvesting. कि जो किसान होते हैं वो बीज को बोने में और फसल को काटने में विभिन्न प्रकार के औजारों का उपयोग करते हैं। Some of these implements are made in the village by the carpenters and the iron smiths. कि इसमें से कुछ जो औजार हैं वो गांव के जो कारपेंटर है वो बनाते हैं और कुछ जो लोहार होते हैं, लोहार, वो खेती से संबंधित औजार बनाते हैं। Look at the following picture, some activities of agriculture have been illustrated. कि इसमें से कुछ खेती के जो पिक्चर है वो नीचे आपको दिए गए हैं। Write down the name of the implements and instruments used in this agricultural operations. कि खेती में प्रयोग किए जाने वाले कुछ औजारों का नाम यहाँ आपको बताना है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये हार्वेस्टिंग हो रही है, ठीक है, खेत की जो फसल हुई है उसकी क्या हो रही है, कटाई हो रही है, ठीक है। और ये एनिमल्स के जो जानवर है, जो बैल है, उसके माध्यम से खेत की जुताई की जा रही है। और यहाँ पर देखिए इस जगह पे, यहाँ पे जो फार्मर्स है वो क्या कर रहे हैं, फसलों को काट रहे हैं, ठीक है। कुछ जो मजदूर है जो खेत पे काम कर रहे हैं वो फसल को काट रहे हैं। या हम ये भी कह सकते हैं कि जब हमारी फसल उगती है तो फसल के अंदर अनावश्यक जो चीज़ें हैं, ठीक है, वो भी उग जाती है। तो खेत को क्या करना पड़ता है, समय-समय पर साफ भी करना पड़ता है, ठीक है, जिसे हम निराई कहते हैं, ठीक है।
इसके बाद में ये जो पिक्चर है इसके अंतर्गत ये बताया गया है कि कुछ सब्जियां यहाँ पे उगी हुई है, उस सब्जी को तोड़कर ये टोकरी में भर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो खेत है वहाँ पर कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव किया जा रहा है, ताकि ताकि फसल में कोई कीड़े ना लगे, कोई रोग नहीं लगे। और यहाँ पर ट्रैक्टर द्वारा खेत की जुताई की जा रही है, ठीक है, जुताई की जा रही है यहाँ पे, ठीक है। Malku has ploughed his field and sowed seeds with the help of tractor. कि जो मलकू है उसने क्या किया, खेत की जुताई करी और फिर उसमें क्या बोए, बीज बोए। किसकी सहायता से? ट्रैक्टर की सहायता से। At the some places animals are used to perform many agricultural operations. कि कुछ जगहों पर जो एनिमल्स है उनकी सहायता से खेती का जो कार्य है वो किया जाता है, जैसे खेत को जोतना। तो बैलों के जो बैल होते हैं उसके पीछे क्या होता है, हल लगा दिया जाता है और इस हल से क्या किया जाता है, खेत को जोता जाता है, ठीक है। तो जुताई और बुआई दोनों में इन बैलों का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे बैल का उपयोग किया जा रहा है और यहाँ पर केमल का यूज़ किया जा रहा है खेत की जुताई के लिए, ठीक है। बात समझ में आया? परंतु वर्तमान समय में जो एनिमल्स का उपयोग बहुत रेयर केस में या कम स्थान पर किया जाता है, क्योंकि वर्तमान समय में क्या आ गया, आपके आधुनिक सामग्री आ गई है, ठीक है, जैसे ट्रैक्टर के माध्यम से खेत की जुताई करना, ठीक है, और मशीनों के माध्यम से फसल की कटाई करना आदि जितने भी कार्य हैं वो सब किसके द्वारा किए जा रहे हैं, मशीन से, ठीक है। तो आज हम यहाँ तक पढ़ेंगे, फिर इसके बाद में नेक्स्ट जो क्लास होगी उसमें हम पढ़ेंगे फर्टिलाइज़र एंड पेस्टिसाइड्स के बारे में।